स्टॉक ट्रेडिंग के लिए हमें टेक्निकल एनालिसिस को समझना बहुत ज़रूरी होता है और टेक्निकल एनालिसिस को अच्छे से समझने के लिए हमें candlesticks की समझ होनी चाहिए। अगर हमने candlesticks को ठीक से नहीं समझा तो फिर हम टेक्निकल एनालिसिस को सही से यूज नहीं कर पाएंगे। इसलिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे candlesticks के बारे में। हम जानेंगे कि candlesticks क्या होते हैं, ये कितने तरह के होते हैं, हमें इनसे क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है और टेक्निकल एनालिसिस में हम इसका कैसे यूज करते हैं। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से आखिर तक देखते रहें और टेक्निकल एनालिसिस के इस सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल True Investing पर। trueinvesting.in हमारी वेबसाइट है जो इन्वेस्टमेंट एजुकेशन पर बेस्ड है। अगर आप इन्वेस्टिंग में इंटरेस्टेड हैं, इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट जरूर विजिट करें। आइए जानते हैं candlesticks के बारे में। दोस्तों, candlestick की शुरुआत साल 1850 के आसपास जापान के राइस ट्रेडर्स ने की थी। जापान के राइस ट्रेडर्स candlestick charts की हेल्प से राइस की फ्यूचर प्राइस मूवमेंट को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते थे। दोस्तों, candlesticks या जिसे हम सिंपली कैंडल भी कहते हैं, एक रेक्टेंगल का शेप का होता है और हर candlestick एक फिक्स टाइम इंटरवल के पीरियड को शो करता है। जैसे 1 मिनट का candlesticks, 1 our का candlesticks, एक दिन या एक वीक का candlestick. एक candlestick अपने टाइम इंटरवल में एक शेयर के चार इंपॉर्टेंट प्राइस को बताता है और वो चार प्राइस हैं opening price, closing price, highest price और लोवेस्ट प्राइस। एग्जाम्पल के लिए अगर एक candlestick एक दिन के इंटरवल का है तो वो candlestick एक दिन के इंटरवल में ये बताता है कि दिन की शुरुआत में शेयर की प्राइस क्या थी, जिसे हम candlestick की ओपनिंग प्राइस कहते हैं। दिन के खत्म होने पर शेयर की प्राइस क्या रही, जिसे हम candlestick की क्लोजिंग प्राइस कहते हैं। पूरे दिन भर में शेयर की सबसे ज़्यादा प्राइस क्या रही, जिसे हम candlestick की हाईएस्ट प्राइस कहते हैं। और दिन भर में शेयर की सबसे कम प्राइस क्या रही, जिसे हम candlestick की लोएस्ट प्राइस कहते हैं। इसी तरह अगर एक candlestick 5 मिनट के इंटरवल का है तो वो candlestick ये बताता है कि 5 मिनट के इंटरवल के शुरुआत में शेयर की प्राइस क्या थी, उस 5 मिनट के इंटरवल के खत्म होने पर शेयर की प्राइस क्या रही और उस पूरे 5 मिनट में शेयर की सबसे ज़्यादा प्राइस कितनी गई और सबसे कम कितनी गई। दोस्तों, एक candlestick के 3 पार्ट्स होते हैं, जिसे हम अपर शैडो, बॉडी और लोअर शैडो कहते हैं। अपर शैडो इंटरवल के हाईएस्ट प्राइस को बताता है, वहीं लोअर शैडो इंटरवल के लोएस्ट प्राइस को बताता है और candlestick की बॉडी इंटरवल के ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस को बताती है। दोस्तों, बेसिकली candlestick दो तरह के ही होते हैं। एक को हम बुलिश कैंडल या पॉजिटिव कैंडल कहते हैं और दूसरे को हम बियरिश कैंडल या नेगेटिव कैंडल कहते हैं। आइए दोस्तों, हम पहले बुलिश कैंडल को देखते हैं। बुलिश कैंडल का यह मतलब होता है कि कैंडल के इंटरवल में शेयर की प्राइस बढ़कर क्लोज हुई है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं एक 15 मिनट के कैंडल की ओपनिंग प्राइस है 50 रुपये, हाईएस्ट प्राइस 52 रुपये है, लोएस्ट प्राइस 48 रुपये है और क्लोजिंग प्राइस है 51 रुपये। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कैंडल के 15 मिनट के टाइम इंटरवल में शेयर की प्राइस 50 रुपये से ओपन हुई, 15 मिनट के बीच में हाईएस्ट प्राइस 52 रुपये तक गई, लोएस्ट 48 रुपये तक गई और 15 मिनट के एंड होने पर शेयर की प्राइस 51 रुपये पर क्लोज हुई। दोस्तों, चूंकि यहाँ पर शेयर की ओपनिंग प्राइस 50 रुपये है और क्लोजिंग प्राइस 51 रुपये है, इसका मतलब है कि शेयर की प्राइस इस 15 मिनट के इंटरवल में बढ़ गई है और इस वजह से हम इस तरह के candlestick को पॉजिटिव या बुलिश कैंडल बोलते हैं।
दोस्तों, बुलिश कैंडल का उल्टा होता है बेरिश कैंडल। बेरिश candlestick का ये मतलब होता है कि कैंडल के इंटरवल में शेयर की प्राइस घटकर बंद हुई है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं एक 15 मिनट के कैंडल की ओपनिंग प्राइस 50 रुपये है, हाईएस्ट प्राइस 52 रुपये है, लोएस्ट प्राइस 48 रुपये है और क्लोजिंग प्राइस है 49 रुपये। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कैंडल के 15 मिनट के टाइम में शेयर की प्राइस 50 रुपये से ओपन हुई, 15 मिनट के बीच में हाईएस्ट प्राइस 52 रुपये तक गई, लोएस्ट 48 रुपये तक गई और 15 मिनट के एंड होने पर शेयर की प्राइस 49 रुपये पर क्लोज हुई। अब दोस्तों, चूंकि यहाँ पर शेयर की ओपनिंग प्राइस 50 रुपये है और क्लोजिंग प्राइस 49 रुपये है, इसका मतलब है कि शेयर की प्राइस इस 15 मिनट के टाइम इंटरवल में घट गई है और इस वजह से हम इस तरह के candlestick को नेगेटिव या बेरिश कैंडल बोलते हैं। दोस्तों, बुलिश और बेरिश कैंडल में हमें यह ध्यान रखना है कि बुलिश कैंडल में प्राइस बढ़कर क्लोज होती है, इसलिए बुलिश कैंडल में ओपनिंग प्राइस बॉडी में नीचे और क्लोजिंग प्राइस बॉडी में ऊपर होती है। वहीं बेरिश कैंडल में प्राइस घटकर क्लोज होती है, इसलिए बेरिश कैंडल में ओपनिंग प्राइस बॉडी में ऊपर और क्लोजिंग प्राइस बॉडी में नीचे होती है। दोस्तों, एक और बात ध्यान देने वाली है कि बुलिश कैंडल को जनरली खाली और बेरिश कैंडल को जनरली भरा हुआ दिखाया जाता है, पर आज के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स पर हम दोनों तरह के कैंडल्स के लिए कोई सा भी कलर चूज कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग बुलिश कैंडल को ग्रीन से और बेरिश कैंडल को रेड से दिखाना पसंद करते हैं। इन दोनों तरह के कैंडल के बहुत सारे टाइप्स हो सकते हैं, जैसे बिना अपर शैडो और बिना लोअर शैडो का बुलिश कैंडल। इस कैंडल का मतलब है कि इस कैंडल के इंटरवल के दौरान शेयर की ओपनिंग प्राइस ही लोवेस्ट प्राइस थी और शेयर की क्लोजिंग प्राइस ही हाईएस्ट प्राइस थी। दोस्तों, ऐसे बहुत तरह के कैंडल से मिलकर बने चार्ट्स को candlestick charts कहा जाता है। एक candlestick चार्ट अलग अलग तरह के शेप और साइज के कैंडल से मिलकर बना होता है। और दोस्तों, हर candlestick चार्ट्स में कैंडल्स का इंटरवल हम अपनी पसंद से सेट कर सकते हैं। अगर हम 5 मिनट का कैंडल सेट करते हैं तो इसका मतलब है कि हम चार्ट में स्टॉक प्राइस के मूवमेंट को 5 मिनट के कैंडल के इंटरवल में देख पाएंगे। इसी तरह अगर हम एक दिन का कैंडल सेट करते हैं तो इसका मतलब है कि हम चार्ट में स्टॉक प्राइस के मूवमेंट को एक दिन के कैंडल के इंटरवल में देख पाएंगे। हर कैंडल के इंटरवल में शेयर की प्राइस अलग अलग होती है और जिसकी वजह से candlestick charts में अलग अलग साइज के कैंडल्स बनते हैं। ये अलग अलग साइज के कैंडल्स आपस में मिलकर डिफरेंट पैटर्न्स बनाते हैं। Technical Analysis में हम ऐसे ही पैटर्न्स को स्टडी करते हैं और शेयर की प्राइस की मूवमेंट को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो candlestick के ऊपर। हमने आज जाना कि candlestick क्या होते हैं, ये कितने तरह के होते हैं, हमें इनसे क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलता है और हम इसे किस तरह से यूज करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हर कोई स्टॉक मार्केट के बारे में सीख सके। अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल करना चाहते हैं तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हम आपके सवालों का जवाब देंगे अपने Q&A video में। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे आगे आने वाले एक भी वीडियोस मिस ना हो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.